हम लाते हैं टॉप नियूज, आपके फेवरेट टॉक शोज और अनलिमिटेट इंटर्टेन्मेंट सिर्फ यूट्यूब पर अगर आपने अभी तक हमारे चैनल सब्स्राइब नहीं किया तो अभी सब्स्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटिस्ट वीडियो के बारे में अफटेट जानें सब्स्राइब कीजिए और हम आपको लिए चलेंगे आपकी फेवरेट वीडियो की तरफ बहदरबाद से पेचा मेंगा पड़ गया पारूक सतार की पतन कट गई MQM पाकिस्तान की कन्वेनर्शिप से छुट्टी चीफ एलेक्शन कमिशनर की सरबराही में पाच रुकनी कमिशन का बड़ा फैसला इंट्रा पार्टी एलेक्शन भी कल अदम खरा हमारे साथ नाइल साफी है फारूक बाई से भी ये कहेंगे कि इसको चैलिंज करें बहादराबाद के साथियों में से कोई भी यहां पे मौजूद नहीं था शायद उनको पहले से इल्म था कि फैसला क्या आने वाला है ये भी एक तश्वीश की बात है बहादराबाद वाले नहीं आए क्या उन्हें फैसले का इल्म था पी-ाई-बी ग्रुट ने सवाल उठा दिया नाइंसाफी हुई फैसला चैलिंज करें अली रजाबदी का फारूख सत्तार को मश्वरा पंजाब हकुमत के जिस मंसूबे को हाथ लगाए करप्शन में लित्रा मिलेगा रवल पिंदी इसलामबाद मेट्रो मस्थूबे में बदुन्वानी की निशान दही हो गए इमरान खान का च्विट नवास शरीफ के बयानात नशर करने पर पाबंदी लगाए जाए लाहॉर हाई कोड के जस्टिस मामून ररशीद में दरखास समाथ के लिए फुल बेंच को भिजगाती सुप्रीम कोट में आज फिर आहम केसिस की समाथ नहाल हाश्मी पर तोहीन अदालत केस में फर्द जर्माइद होगी दानियाल अजीज की भी पेशी रिकॉर्ड टेंपरिंग केस जफर हजाजी के मुकदमा खारिश करने की दर्खवास मुस्तरद इस्लामबाद हाई कोड का ट्राइल कोड को कारवाई जारी रखने का हुक्म एक हफ़ते के दौरान शनाफ्ती कार्ट की सीस के मामने में सबंदर पार पाकिस्तानियों को रिलीस दिया जाए सुप्रिम कोड का हुक्म हुकुमत ने तारिकीन वतन को वोट देने के लिए कुछ नहीं किया कानून साजी करें चीफ जस्टिस के रिमार अज्रा शाह मुकीम में गंदे पानी से जनाजा ले जाने से मुतालेक असखुद नोटिस की समाथ चेमिन मिनसिफल कमेटी ने जनाजा काह पर कबजा कर रखा है कांसलर का बयान चीफ जस्टिस ने रिपोर्ट तलब कर ली सुप्रीम कोट में सरकारी अफसरान की दोहरी शेरियत केस की समाथ सिटिजन चिप चुपाने वाले 147 अफसरान गेर मुल्की बेगमात वाले 291 अफसरान को नोटिस जारी समाथ आएंदा हफ़ते तक मुल्टवी कराशी में सूरज के तेवर बिगड़ गए आज गर्म तरीन दिन पाराज 40 तक जाने का इमकान हल्की हवाएं चलिंगी हीट वेव का खद्शा नहीं महकमे मौसमयाद की विजाहत लोहर का मौल रोड बन गया एतजाज रोड पंजाब असमली के सामने लेडी हेल्थ वर्कर्स का धरना बकाय जात की अदाईगी का मतालबा ट्राफिक का निजाम दरहम बरहम जल्द बाजी मौत के मूँ में ले गई रहीमियार खान में ट्रेक्टर ट्रॉली ट्रेन की जद में आ गई ड्राइवर जांबाद ट्रैक पर आमदर रफ पांच घंटे बाद बाहर पाकिस्तान के मेहमान खुशियां बिकेर कर वापस रवाना सेमी, डीन जॉन्स, रॉन्की, फ्लेचर, जॉर्डन, वेसल्स, डाउसन, पर्टेल, बदरी समयत तमाम गयर मुल्की क्रिकेटर्स ने उड़ान भर दी क्रिकेट दीवाने हो जाएं तयार, वेसंदीज के खिलाफ टी-ट्रिंटी सीरीज के टिकेट्स की आनलाइन फरोगत शुरू कराजी के नैशनल स्टेडियम में यकुम से तीन अपरिल तक मैटर्स शेडियून मक्बूजा कश्मीर में भारत की रियासिती देश्टगर्दी पर अमीर का में भी आवास बलन लास एंजलिस में इंसानी हकुकी खिलाफ वर्जियों पर कार रैली शुरुका ने लोगों में पेंसेर तक्सीम किये यमन से एक बार फिर साओधी अरपर मीजाईल दाव दिये गए डिफेंस शील्ड के जरीए सातों तबाह मलबा गिरने से एक शक्स जांबहक दो सक्मी रूस के शापिंग मॉल में खौफ ना कातिज़द की तरेपन अफराद हलाक बच्चों समेथ दरजनों लापता रिटन में सबसे पहले आपको बताएं कि कराची की सियासत में एक बार फिर हल चल मच गई है क्योंके बहादराबाद से पी आई बी का जो पेच था वो उसे महंगा पड़ गया फारूक सतार की बतां कट गई, MQM पाकिस्तान की कनविनर्शिप से उनकी छुटी हो गई है इंट्रा पार्टी एलेक्शन भी कल अदम करार दे दिये गए हैं एलेक्शन कमिशन ने ये फैसला सुनाया है चीफ एलेक्शन कमिशन की सरबराही में पांच रुकनी कमिशन ने ये फैसला सुनाया कि जिसमें इंट्रा पार्टी एलेक्शन जिसका इन्यकाद पी आई बी ग्रूप की जानिब से किया गया उसे एक कल अदम करार दिया गया तो आटिमेटिकली जो फारूप सत्तार हैं उनकी कनवीनर्शिप भी खत्म हो गई है और इस तरह से बहादराबाद ने केस जीत लिया है पी आई बी के खिलाफ फारूप सत्तार की पतंग कट गई फारूप सत्तार को मकीम पाकिस्तान की कनवीनर्शिप से हटा दिया है यहीी नहीं बलके फारूप सत्तार की कियादت में होने वाले इंटरा पार्टि एलेक्शन भी कल identities करार दे दी हैं चीफ ऐलेक्शन कमिशन की सरबराही में पांच रुकनी कमिशन ने ये फैसला सुनाया M.K.M. P.I.B. के रहनुमा अली रजा आबदी ने फैसले पर मायूसी का इजहार किया है हमारे साथ नाइसाफी है फारुक बाई से भी ये कहेंगे कि इसको चैलिंज करें आदराबाद के साथियों में से कोई भी यहां पर मौजूद नहीं था शायद उनको पहले से इल्म था कि फैसला क्या आने वाला है ये भी एक तश्वीश की बात है फारुग सतार के खिलाब दर्खास तौकालिद मकबूल सिद्دिकी और कुणर नवी जमील ने दायर की थी एलेक्शन कमिशन का कहना है कि फैसला मेरिट की बुन्यात पर सुनाया गया तफसीली फैसला बाद में जारी किया जाएगा फारूख सतार ने एलेक्शन कमिशन की दारा इक्तियार को चैलेंच किया था लेकिन फारूख सतार के ये एतराजात भी मुस्तरत कर दिये गए बखतसर फैसले में कहा गया है कि एलेक्शन कमिशन को कनवीनर्शिप से मतालेक समात का इक्तियार था तो ये बड़ा फैसला आया है आज के रोज एलेक्शन कमिशन अफ पाकिस्तान की जानब से इसके असरात क्या होंगे मतहिदा पर कराची की सियासत पर इसी पर बात कर लेते हैं बियोर चीफ कराची असलाम खान ने हमें जॉइंग किया है असलाम बहुत शुक्री आपके वक्त का साथ साथ ये बताईए कि अब होने क्या जा रहा है क्या फारुक सतान ने ये सोच रखा है कि अगर फैसला उनके खिलाफ आया तो वो राहें जुदा भी कर सकते हैं और अगर नहीं तो क्या वो किसी लोर पोस्ट पे काम करने को तयार हैं खालिद मखबूल सिद्धी के अंडर 18 मार्च को यौमे तासिस के मौके पर जब उनसे ये सवाल मैंने किया कि आप क्या फैसला करेंगे अगर आपके खिलाफ फैसला आता है तो उन्होंने कहा कि जो फैसला आए वो कबूल करेंगे अगर उनके खिलाफ आया तो भी इसे कबूल किया जाएगा और अगर खालिद मखबूल सिद्धी के खिलाफ आया तो उन्हें भी कबूल करना चाहिए यह बात हो रही है अठारा मार्च को लैकता बात पर जब जलसा था वहां उनसे सवाल किया था मैंने तो उस पर उनका यह कहना था और अगर हम बात करें कि अब क्या हो सकता तो तीन आप्शन इस वस्वास सामने नजरा आ रहे हैं है जिसकी बात किया लिदा आप्डी ने क्या अगर वो अदालत की तरफ जाये तो शायद उनको आ़ज़े रिलिफ मिल सकता ए मुस्तकिल का अभी नहीं कहा जा सकता है अकि आज़े रिलिफव वहां से मिल सकता है जिसकी बहादरबाद ग्रूप उनको आफर कर चुका था और तीसरी बाद जो तीसरा उप्शन है वो ये कि वो PSP की तरफ चले जाएं अगर वो PSP की तरफ जाते हैं तो PSP दो साल में कई बार उनको एक बड़े ओधे की और जिम्हेदारियों की पिशकिश करती रही है कि वो PSP में शामिल हो जाए तो उनके जो कड़ के बराबर एक ओधा भी देया जाता है जो उनकी एक शखसियत है उसके इसाब से उने जो अकमोडिट की जा सकता है और उन्हें जिम्हेदारियां दी जा सकती है लेकिन साथ साथ एक और बात है कि क्या वो अपनी नई जमाद बना सकते हैं चुँके इस वक्त उनके पास से MQM की जो कन्विनर्शिप है वो भी जा चुकी है और साथ साथ पतंगा निशान वो भी उनके पास नहीं रहा है लेकिन अलेक्शन में अब सिर्फ चार महीने रहें पारू साथ साथ के लिए किसी नई जमाद का बनाना अब एक बहुत मुश्किल टास्क होगा जो लगता नहीं है कि वो इस पर जाएंगे और इसके साथ अब ये दो दो और तीन आप्शन है उसमें से वो किस आप्शन पर जाते हैं इसका भी फैसला होना अभी मैं कहुंगा शायद कुछ वक्त वो लेंगे अभी जाहर है कि इस पर जब उनसे बात करने ये कुशिश की गई ये समझते थे कि उनके हक में फैसला आएगा और बहादराबाद गुरूप को उनकी माननी पड़ेगी और दूसरी तरफ अगर हम देखिए कि बहादराबाद गुरूप भी थोड़ सा इस हमाले से परिशानी का शिकार था कि शायद उनके हक में फैसला ना आए लेकिन इस हो सकता है कि ये दुबारा अपस में ही कुछ अंडरिस्टेंडिंग कर ले देखिए इस वड़ बहादराबाद की जो पोजिशन है उसके पास जो बाजी और जो दाव पर लगाया था फारुग सतार साब ने फारुग सतार साब बाजी भी हार चुके हैं और जो कुछ उनके दाव पर लगाया था वो सब का सब हार चुके हैं तो इस वड़ पोजिशन एक फाते की जो पोजिशन होगी वो बहादराबाद गूरूप की होगी और अब ये देखना होगा कि वो एक जो मैं कहूंगा कि फाते की ऐसे से क्या फैसला करते हैं वो बड़ा एहमेत का हामेल ह लोगा क्योंके कवर नवीर जमीर खाली अबूल सिर्दीकी ये कह चुके हैं कि फारू सतार साब एक कारकून के तोर पर आकर कि पार्टी में काम करें अब वो कन्वीनर नहीं रहें लेकिन इस सुरत आल में क्या अब वो दुबारा जाकर के फारू सतार साब को पी आई बी स लेकर आएंगे जैसे के बार बार जब नहीं हारी बाद के ही हाथ में हैं क्योंके वही फातिह खरार पाई हैं इस जंग में शुक्रिया आपका असलम खान इस बारे में आपने तफसीलियन बात की आगे बढ़ते हैं और अब कुछ बात हो जाए अदालती मौमिलात की रिकॉर्ड टेंपरिंग केस में जफर हजाजी की मुकदमा खारच करने की दरखास मुस्तरद कर दी गई है ट्राइल कोड को मुकदमे की कारवाई जारी रखने का हुक्म दिया गया है इसलाम अबाद ह हाई कोड ने इस मौमले पर अपना फैसला सुना दिया साबक्स चेर्मिन सी सी पी जफर हजाजी पर ये लजाम है कि उन्होंने रिकॉर्ड टेंपर किया है पैनमा का जो केस इन्वेस्टिगेट होता रहा जे आई टी जो रिकॉर्ड तलब करती रही उसको लेकर ये बात प सुप्रीम कोट में आज के रोज ओकारा में गंदे पानी से जनाजा ले जाने का जो अस खुद नोटिस था उस पर केस की समात हुई और खुद भी जनाजे में शरीक था काउंसलर हुजरा शाह मुकीम ने ऐसा बताया और साथ ही उन्होंने कुछ आहम इनकिशाफाद की ना हुजरा शाह मुकीम में गंदे पानी से जनाजा ले जाने का मामला सुप्रीम कोट में अस खुद नोटिस केस की समात इलाके का कौंसलर अदालत में पेश शिकायात की पटारी खोल दी व्यूस्पल कमीटी के चेर्मेन पर जनाजागा की जमीन पर कबज़े का इल्जाम चीफ जस्टिस ने मुन्तखिब नुमाइंदों को तलब कर लिया समात के आगास पर एडिशनल एटरॉरी जनरल ने बताया कि हुजराशा मुकीम के कौंसलर नायाब काशिफ कमरे अदालत में मौजूद है चीफ जस्टिस ने कौंसलर से पूछा कि आपके अलाके में क्या हो रहा है मकामी हकूमत ने तो लोगों की फलाह के लिए काम करना है गंदगी की वज़ा से जनाज़ा ले जाने बालों के कप्ड़े नापाक हो गए कौंसलर नायाब काशिफ ने बताया कि इस जनाज़े में वो खुद भी शरीक थे लेंड माफिया ने जनाज़गा और कबुस्तान पर कबजा कर रखा है जनाज़गा पर म्यूस्पल कमीटी के चेर्मेन का कबजा है अलाके के पार्क को भी प्लाट बना कर फ्रोख्त किया जा रहा है आयाप काशिब ने बताया कि हुजराशा मुकीम से रुकने कौम इसमली नून लिके राओ अजमर और एंपिये रजा गिलानी है म्यूस्पल कमीटी के चेर्मेन एंपिये का करीबी यजीज है म्यूस्पल कमीटी को रखुमत की तरफ से हरमा 15 लाग रुपे मिलते है चीफ जस्टिस ने कौंस्टर को एक हफ़ते में तेली शिकायात दायर करने की दायत करते हुए इलाके के में ने एंपिये और चेर्मेन म्यूस्पल कमीटी को तलब कर लिया साथी रपोर्टर इमरान वसीम के साथ अदील वड़ाई दुनिया न्यूज इसलाम अबाद इसके इलावा तारिकी ने बतन चालके काई ने प्रॉड़ाई दुनिया थाइब प्रॉड़ाई ने दामदे प्रॉड़ाई बतन